Hello friend, welcome to my YouTube channel. Once again I have come with a very very essential, very very fruitful news regarding 68 BPSC pre exam. दोस्तों अभी बहुत ही ज़बरदस्त रूप से अब न्यूज़ अपडेट हुआ है 68 BPSC का कि उसका admitcard आ गया। जैसे आप मुझे देख रहे हैं BPSC के सर्विस में जो साइट है ऑफिशियल, उस पर मैं आया हूँ। उसमें एक लिंक है, जैसे ही आप इसको आ, ये, ये टेंडर नोटिस में जाइएगा तो इसमें आपको ये लिंक आएगा। तो जैसे ही आप इस क्लिक कीजिएगा तो आपको ये उसी तरह पहले की तरह इस बार आ, उस तरह ये लिंक आएगा जिसमें आपको यूजर नेम पासवर्ड डालना होता है। लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं ये बता दूं कि इस बार बहुत ही अलग तरह का admitcard है दोस्तों। ये थोड़ा सा अपडेट किया हुआ admitcard है, क्योंकि आप जानते हैं इस पर क्वेश्चन भी थोड़ा सा नेगेटिव के साथ आएगा, पूरा नेगेटिव के साथ आ रहा है। तो admitcard की इन्फॉर्मेशन में भी नया चीज़ ऐड हुआ है जो आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Without knowing that you can't go there, क्योंकि अगर आप उसके बिना जाइएगा तो आपको वहाँ एग्जाम में बहुत ही दिक्कत करेगा। तो पूरा ध्यान से सुनिए कि क्या चेंज हुआ है, क्या अपडेट हुआ है इस नए admitcard में, और सेंटर कहाँ भेजा गया है, कितने दूर तक भेजा गया है, क्या वो 400 किलोमीटर से दूर है, 200 किलोमीटर दूर है, ये सब पूरे शुरू से अंत तक सुनिए, पूरा इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है दोस्तों। जैसे ही आप उस लिंक को क्लिक कीजिएगा तो ऑब्वियसली पहले की भांति आपको ये पेज खुलेगा। इसमें आपको यूजर नेम पासवर्ड जो आपके रजिस्ट्रेशन समय में डाला होगा, ये आपके पास मेल में भी होगा और आपके मोबाइल के मैसेज बॉक्स में भी होगा। वहाँ जाके आप आराम से यहाँ यूजर नेम, यहाँ यूजर नेम पासवर्ड उसमें होगा, उसका डालिएगा। उसके बाद इसमें आपका कैप्चा डालना पड़ेगा। जैसे ही कैप्चा डालने के बाद क्लिक कीजिएगा तो आपको ये पेज खुलेगा दोस्तों। जैसे अमूमन खुलता है, इसमें आपका नाम बारे में दिया रहेगा और उसके यहाँ पर लिंक दिया रहेगा। जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ पर लिंक, यस, यहाँ पर लिंक देख रहे होंगे, यहाँ पर ये वाला लिंक आएगा। जैसे आप उसे क्लिक कीजिएगा तैसे ये खुलेगा दोस्तों। ये इस, इसमें बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन, इसमें आपको नाम, मेल, जो रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा वो रहेगा। उसमें यहाँ पर एक चीज़ आपको क्लिक करना पड़ेगा कि यहाँ पर एक चेक बॉक्स को टिक आउट करना पड़ेगा, तभी आप नेक्स्ट पेज में जाइएगा। यहाँ पर चेक बॉक्स को टिक आउट करने के बाद आप यहाँ पर जो भी कैप्चा है वो भरिएगा। उसके बाद फिर ओके ओके कीजिएगा तो डाउनलोड admitcard का जो ये जो लिंक आ रहा है, यहाँ पर लिंक क्या रहा है, ये जो टैब आ रहा है इसको क्लिक कीजिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों आपके पास ये पेज जो डायरेक्ट जा कर के यहाँ जाएगा और ये रहा आपका admitcard कि देखिए कौन सा admitcard में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दिया है दोस्तों। जैसे कि आपको मालूम है कि इसमें name of candidate, father's name, father name और रजिस्ट्रेशन नंबर रोल नंबर दे देता ही है। साथ ही साथ एक नया चीज़ ऐड किया है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट, वो है आइडेंटिफिकेशन।
एक मिनट में दिखाना चाहूँगा जूम करके। Yes, this is a identification number, ये वाला ये आइडेंटिफिकेशन नंबर है। ये तो आपका आधार कार्ड है, ये आपको आधार कार्ड ही वहाँ पर दिखाना पड़ेगा ही, जो आपका आधार कार्ड लेके जाइएगा या जो भी इन्फॉर्मेशन वाला बात रहेगा वो, वो मिलाएगा। और सबसे बड़ी बात कि identification mark, this is a new idea in this admit card has been brought by BPSC, कि ये जो इस बार है वो आइडेंटिफिकेशन मार्क मिला है दोस्तों। बहुत सारे वहाँ दिक्कत हो रहा था कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो किसी दूसरे के बदले एग्जाम दे रहे थे, तो इसको सही ध्यान में रखते हुए वो इस बार आइडेंटिफिकेशन मार्क्स बुलाया ताकि वो पता कर सके कि जो स्टूडेंट जो नियत रूप से वही है तो वही है, क्या, क्या कोई दूसरा है। तो ये इसके लिए आइडेंटिफिकेशन मार्क का नया कॉन्सेप्ट लाया है। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात है कि आपको वहाँ पर आईडी लेके जाना है, आपका जो ओरिजिनल आईडी वो, और इसका जो एग्ज़ाम का जो डेट है, टाइम है, वो तो 12 बजे से लेकर 2 बजे के, के बीच होगा ही, ये तो फिक्स है। साथ ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों कि इसमें रिपोर्टिंग टाइम इस बार दे दिया है 10 बजे तक, यानी कि 10 बजे से वहाँ रिपोर्टिंग कर सकते हैं, आपको घुसाना स्टार्ट कर देगा सेंटर पर। और बहुत सारे स्टूडेंट पिछले बार छूटे थे और 10 छूट गए थे हर एक सेंटर पर, क्योंकि वो एंट्री गेट 11 बजे के बाद गए थे। देखिए दोस्तों यहाँ एंट्री गेट ये क्लोजिंग टाइम 11 बजे है। दोस्तों अब बात करते हैं कि सेंटर, सेंटर देखिए इस, इस फ्रेंड का जो मेरे फ्रेंड है इनका जो सेंटर गया है तो देख रहे हैं शिवहर गया है, क्योंकि चूँकि ये गया ज़िले के हैं तो ऑफ कोर्स लिखा हुआ श्री नवाब उच्च माध्यमिक विद्यालय शिवहर, तो शिवहर गया है इनका। और क्योंकि ये इनका सेंटर, इनका जो है रेजिडेंस वो गया ज़िले के हैं, तो गया से आई थिंक या कह सकते हैं पटना से हाजीपुर से ये मुश्किल से 140 से 150 किलोमीटर पड़ता है। तो आई थिंक 200 किलोमीटर के, हाँ 200 किलोमीटर के अंदर ही दे रहा है, जिससे कारण कोई दिक्कत छात्रों को ना हो। तो आप साथ ही साथ ये भी आप ध्यान रखिए कि आप अपने साथ admitcard ज़रूर लेके जाइए, admitcard जो है लेके जाइए। साथ ही साथ उसके जो फ़ोटो, सॉरी जो ओरिजिनल आईडी कार्ड है, चाहे वो जो आधार कार्ड है, खास करके उसे ध्यान रखिए कि जो यहाँ पर लिखा हुआ है आइडेंटिफिकेशन नंबर, ये जैसे देख रहे हैं आइडेंटिफिकेशन नंबर, यही वाला आपको वैध होगा। मान लें कि यहाँ पर आधार कार्ड के बदले कुछ दूसरे चीज़ का डाले हैं तो वो यहाँ पर सेंटर पर कोई दूसरी चीज़ के लेके जाइएगा तो वहाँ पर थोड़ा दिक्कत हो सकती है। हालांकि वो आसानी दे सकते हैं एंट्री, लेकिन थोड़ी दिक्कत होगी। तो प्रयास कीजिए कि जो आइडेंटिफिकेशन नंबर यहाँ पर दिए हैं वही आइडेंटिफिकेशन नंबर, वही ओरिजिनल आईडी वहाँ पर लेके जाएं ताकि वो चेक करें तो आपको आराम से अंदर जाने। सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि इस बार निगेटिव है, इस बार निगेटिव है दोस्तों, क्योंकि, क्योंकि इस बार बहुत ही स्टूडेंट से जो फीडबैक लेने के बाद निगेटिव इस पर विचार किया गया है। और इस बार हर एक के जो गलत आंसर पर आपका नंबर कटेंगे। पिछले पीछे पिछले सालों तक ये नहीं था, सब मज़े से आराम से निगेटिव मार्क कर रहे थे, मैथ में कुछ भी लगा रहे थे, टफ क्वेश्चन आ रहा है इकोनॉमिक्स में उसका कुछ भी लगा रहे थे। और जितने भी जो, जो मतलब कि बिना तैयारी करने वाले हैं वो भी जा कर के 150 अटेम्प्ट ले रहे थे। बट इस बार ऐसा नहीं होगा और नहीं कोई करना चाहेगा, क्योंकि एसएससी, बिहार एसएससी या कोई भी एसएससी एग्जाम में निगेटिव मार्क्स होने पर ऑटोमेटिक है जो अटेम्प्ट कम हो जाते हैं, तो इसलिए Bpsc Exam है तो इसमें ऑटोमेटिक अटेम्प्ट कम होंगे। सीट चूँकि थोड़ा कम है दोस्तों, दो सौ इक्यासी सीट है पिछले साल की भांति, तो हो सकता है कि इसमें थोड़ा कंपटीशन बढ़ जाए, लेकिन finally two three twenty four seat हो चुके हैं, तो यानी थ्री हंड्रेड प्लस, तो ये सफिशिएंट है, एनएफ तो नहीं है बट सफिशिएंट है। तो ये आपके लिए थोड़ा सा राहत देने की बात है, लेकिन निगेटिव डाल दिया है। ऊपर से जो फिफ्थ ऑप्शन है ई, उसको भी मेंटेन किया रखा है, मेंटेन किया है। तो ये कह सकते हैं कि ये जो ई है ये ऑप्शन प्लस निगेटिव मार्क दोनों है जो इस पर बहुत ही बर्डन है। इसी तरह इसके इसी के कारण आपको बहुत ही सोच विचार के इसका आंसर देना पड़ेगा कि अगर किसी का अगर नहीं किया कर पाए तो बहुत ही निगेटिव जाएगा और इसका कट ऑफ इस बार सौ के नीचे जाना ही है जाना दोस्तों। तो आपके पास अभी भी पंद्रह मिनट है, बस सॉरी पंद्रह मिनट के पंद्रह दिन है, आप पूरी तैयारी तैयारी करके इसको आराम से एग्जाम दीजिए। इस, इस, इस खबर को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much and good luck for exam. And yes, visit this YouTube channel, इसमें बहुत सारे चीज़ डाला हुआ है, जो ट्रिक है, जितने भी स्टैटिक जीके हैं या करंट अफेयर जीके हैं, उसका जो आप एग्जाम में बहुत फायदेमंद होगा। Thank you very much.